आज है 29 नवंबर 2024, दिन शुक्रवार।
Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
Bangkok, US और Canada का सफर हुआ आसान, Indore से फ्लाइट सेवाएं होंगी शुरू। मध्य प्रदेश के लोगों के लिए विदेश का सफर करना अब आसान होने वाला है। आर्थिक राजधानी Indore से जल्द ही एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट Bangkok के लिए उड़ान भरेगी। साथ ही इसका फायदा US और Canada जाने वाले यात्रियों को भी मिलेगा। दरअसल travel agents association of India के चेयरमैन हेमेंद्र सिंह जादौना ने बताया कि साल 2025 की शुरुआत में Indore एयरपोर्ट से इंटरनेशनल फ्लाइट सेवाएं शुरू हो सकती हैं। Mini Anganwadi कार्यकर्ता अपग्रेड, मानदेय भी दुगना किया। अब दमोह में होगी दो सौ चौवन सहायिकाओं की भर्ती। दमोह जिले में आंगनबाड़ी केंद्रों पर जल्द ही सैकड़ों आंगनबाड़ी सहायिकाओं के पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। दरअसल लंबे समय से कम वेतन पर कार्यरत Mini Anganwadi सरकार के इस फैसले से दमोह की दो सौ चौवन आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय बढ़ जाएगा। उन्हें अब 6,700 से बढ़कर तेरह हजार सौ रुपए मिलने लगेंगे। आज से Bhopal में चार दिन का मजहबी समागम, सैकड़ों Nikahs होंगे, तैयारी पूरी। सतहत्तर साल पुरानी आलमी तबलीगी इज्तिमा की तहरीर एक बार फिर से दोहराने के लिए तैयार है। आज शुक्रवार सुबह फजर के नमाज के बाद होने वाले बयान के साथ इस चार दिवसीय समागम का आगाज हो जाएगा। दोपहर में यहाँ नमाज जुमा अदा होगी। शाम को असर की नमाज के सादगी के साथ सैकड़ों Nikahs होंगे। इस बीच देश दुनिया से आए उलेमाओं की तकरीर और बयान का सिलसिला भी जारी रहेगा। मध्य प्रदेश में शादी समारोह से रैलियों तक सीसीटीवी अनिवार्य। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की सरकार ने प्रदेश में लोक सुरक्षा कानून लागू करने की योजना बनाई। इसके तहत सार्वजनिक स्थलों के साथ ही अब शादी समारोह, रैलियों और धार्मिक आयोजन स्थल पर सीसीटीवी कैमरे लगाना अनिवार्य होगा। यह कदम बढ़ती जनसंख्या और सुरक्षा जरूरतों को ध्यान में रखते हुए उठाया गया। यूके के बाद जर्मनी पहुंचे सीएम डॉक्टर यादव, बोले एमपी में खोलेंगे जर्मन भाषा के इंस्टीट्यूट, मिलेंगे रोजगार। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने अपनी यूके यात्रा के बाद जर्मनी के दौरे पर हैं। जर्मनी के म्यूनिक में उनका शानदार स्वागत हुआ, जहां उन्होंने जर्मन भाषा के इंस्टीट्यूट खोलने की घोषणा की। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने गुरुवार को जर्मनी दौरे पर बावेरिया राज्य के चांसलरी प्रमुख और संघीय एवं यूरोपीय मामलों के साथ मीडिया विभाग के मंत्री डॉक्टर फ्लोरियन हेरमैन से मुलाकात की। ताजपुर स्टेशन पर इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग प्रणाली इंस्टॉल, इसे अपनाने वाला देश का पहला स्टेशन। रतलाम रेल मंडल का Tajpur railway station electronic interlocking प्रणाली लागू करने वाला देश का पहला स्टेशन बना। इस प्रणाली का इस्तेमाल स्टेशन पर ट्रेन की सुरक्षित आवाजाही, सिग्नल, स्नीच, क्रॉसिंग गेट नियंत्रित करने के लिए हो सकेगा। इसके लिए स्टेशन पर 132 केवी का ट्रांसफार्मर लगाया गया है।
मध्य प्रदेश में युवा वकीलों के लिए राहत भरी खबर, सप्ताह भर में जारी होगी अस्थायी सनद। मध्य प्रदेश के 6000 से ज्यादा युवा वकीलों को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली। हाईकोर्ट ने राज्य अधिवक्ता परिषद से कहा कि वो एक सप्ताह के भीतर इन्हें अस्थायी सनद जारी कर दे। हाईकोर्ट ने यह आदेश हाईकोर्ट बार एसोसिएशन Indore के पूर्व सह सचिव राकेश सिंह भदौरिया के द्वारा दायर याचिका का निराकरण करते हुए दिया है। निर्मला सप्रे की विधानसभा सदस्यता खत्म करने मध्य प्रदेश हाईकोर्ट पहुंची कांग्रेस। बीना विधानसभा क्षेत्र से विधायक निर्मला सप्रे की विधानसभा सदस्यता समाप्त करने के लिए कांग्रेस मध्य प्रदेश हाईकोर्ट पहुंची है। विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार ने हाईकोर्ट की Indore खंडपीठ में इसको लेकर याचिका लगाई। इधर विजयपुर से नवनिर्वाचित विधायक मुकेश मल्होत्रा आज कांग्रेस कार्यालय में पहुंचे। एमपी में सक्रिय नक्सलियों में 40 प्रतिशत महिलाएं, ग्रामीण को बरगलाने में रहती है भूमिका। मध्य प्रदेश में सक्रिय लगभग 75 नक्सलियों में 40 प्रतिशत महिलाएं हैं। ये जानकारी पुलिस की खुफिया रिपोर्ट में सामने आई। ये सभी अलग अलग समूह में पुरुषों के साथ काम कर रही हैं। ये भी पता चला कि कुछ नक्सली प्रेमी प्रेमिका की तरह रह रहे हैं। सीएम के विदेश से लौटने पर रामनिवास रावत के मंत्री पद पर फैसला संभव। विजयपुर विधानसभा उपचुनाव में पराजय के बाद रामनिवास रावत ने वन मंत्री पद से त्यागपत्र दे दिया। उन्होंने मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को अपना त्यागपत्र भेजा। मुख्यमंत्री इस समय विदेश दौरे पर हैं, इसलिए त्यागपत्र स्वीकार करने को लेकर निर्णय उनके लौटने पर होगा। नए साल पर कर्मचारियों को तोहफा, जनवरी 2025 से तीन प्रतिशत बढ़ेगा महंगाई भत्ता। प्रदेश के सात लाख से अधिक कर्मचारियों का महंगाई भत्ता सरकार नए साल में फिर बढ़ाएगी। ये जनवरी 2024 से छियालीस से बढ़ाकर 50 प्रतिशत किया गया। वहीं जनवरी 2025 में वित्त विभाग राज्य कर्मचारियों का महंगाई भत्ता तीन प्रतिशत बढ़ाने की तैयारी में है। दरअसल केंद्रीय कर्मचारियों को जुलाई 2024 से तिरपन प्रतिशत की दर से महंगाई भत्ता दिया जा रहा है। कान नदी का प्रदूषित पानी अब भी मिल रहा शिप्रा नदी में, कोई रोक नहीं। प्रदूषित कान नदी का पानी उज्जैन आकर मोक्षदायिनी शिप्रा नदी में मिल रहा है। फिलहाल ये मिलन रोकने को कोई प्रबंध नहीं है। वर्ष 2016 में पचानवे करोड़ रुपए खर्च कर एक प्रबंध किया था, मगर वो सफल न हो सका। विधायक निर्मला सप्रे के खिलाफ हाईकोर्ट में पहुंची कांग्रेस। पटवारी बोले, बीजेपी में दम है तो चुनाव लड़वाए। सागर जिले के बीना से विधायक निर्मला सप्रे के खिलाफ कांग्रेस ने हाईकोर्ट में याचिका लगाई। विधानसभा नेता प्रतिपत्र उमंग सिंघार ने कहा कि विधायक सप्रे ने दल बदल किया है, इसलिए उनकी विधानसभा सदस्यता रद्द की जाए। सप्रे छह महीने से भाजपा के साथ हैं, लेकिन विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा नहीं दिया। वहीं पीसीसी चीफ ने कहा कि बीजेपी में दम है तो निर्मला सप्रे को इस्तीफा दिलवाकर चुनाव लड़वाए।
एनएसयूआई का नर्सिंग काउंसिल में प्रदर्शन, लेखापाल और डिप्टी रजिस्ट्रार चंद्रप्रकाश शुक्ला के निलंबन की मांग। नर्सिंग काउंसिल के डिप्टी रजिस्ट्रार चंद्रप्रकाश शुक्ला द्वारा रजिस्ट्रार की अनुपस्थिति में छात्रों के रजिस्ट्रेशन दस्तावेजों पर हस्ताक्षर किए जाने का मामला गर्माता जा रहा है। गुरुवार को एनएसयूआई ने मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल कार्यालय में प्रदर्शन करते हुए लेखापाल राहुल सक्सेना और डिप्टी रजिस्ट्रार चंद्रप्रकाश शुक्ला के खिलाफ गंभीर आरोप लगाए। एनएसयूआई प्रदेश उपाध्यक्ष रवि परमार ने डिप्टी रजिस्ट्रार और लेखपाल के निलंबन और निष्पक्ष जांच समिति गठित करने की मांग उठाई। वित्त राज्य मंत्री चौधरी बोले, मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद की फंडिंग पर कोई एक देश अंकुश नहीं लगा सकता। यूरेशियन ग्रुप की बैठक में गुरुवार को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल और केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी शामिल हुई। अपने संबोधन में राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने कहा कि किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए मनी लॉन्ड्रिंग खतरा है। वहीं केंद्रीय मंत्री चौधरी ने कहा कि आर्थिक बदलाव के इस दौर में मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद के लिए होने वाली फंडिंग में तकनीक का इस्तेमाल होने लगा है, उन पर कोई एक देश रोक नहीं लगा सकता। मध्य प्रदेश का तीसरा पूर्णतः स्मार्ट मीटरीकृत शहर बना झाबुआ जिले का थांदला। मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी स्मार्ट मीटरीकरण का कार्य प्राथमिकता के साथ कर रही है। पश्चिम क्षेत्र कंपनी का थांदला शहर प्रदेश का तीसरा शत प्रतिशत स्मार्ट मीटरीकरण वाला शहर बन गया है। इसके पहले महू और खरगोन शहर इस श्रेणी के हैं। एमपी में मॉल में शॉपिंग करने पर टीआई सस्पेंड। मध्य प्रदेश के एक टीआई को मॉल में शॉपिंग करना महंगा पड़ गया और उन्हें सस्पेंड कर दिया गया। मामला मुरैना का है, जहां के रिठौरा थाना टीआई जितेंद्र दोहरे को सस्पेंड किए जाने का मामला चर्चाओं का विषय बन गया। टीआई जितेंद्र दोहरे को मुरैना एसपी समीर सौरभ ने सस्पेंड किया। ललितपुर पिपरई चंदेरी के बीच बिछेगी रेल लाइन, ग्रामीणों को होगा बड़ा फायदा। रेल मंत्रालय की ओर से मध्य प्रदेश को एक बड़ी सौगात दी गई। ललितपुर चंदेरी से होते हुए पिपरई ब्रॉडगेज रेल लाइन के हुए सर्वे को स्वीकृति दी गई। वहीं अंतिम स्थल सर्वे के लिए रेल मंत्रालय ने दो करोड़ की स्वीकृति दी। इस रेल लाइन के लिए सामाजिक कार्यकर्ता ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को पत्र भी लिखा था। खाद के लिए छतरपुर में मची भगदड़, लाइन में लगी महिला और पुरुष के बीच हुई झूमा झटकी। स्कूल छोड़ लाइन में लगे बच्चे, एसडीएम ने कहा कि सभी सोसाइटी में भेज दी खाद। सोमवार की सुबह से सटई रोड गल्ला मंडी में हजारों की संख्या में किसान खाद लेने के लिए लाइन में लग गए। महिलाएं, पुरुष और स्कूली बच्चे भी शामिल थे। सुबह दस बजे गोदाम खुला तो अचानक से महिलाओं और पुरुषों में भगदड़ मच गई। इस बीच लाइन में लगी महिला और पुरुष के बीच में झूम झटकी हो गई।
पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी से एमपी में गिरा पारा, पचमढ़ी राज्य का सबसे ठंडा स्थान। उत्तर भारत के पहाड़ी इलाकों में जैसे मनाली, कश्मीर आदि जगहों पर बर्फबारी होने से इसका असर मध्य प्रदेश में भी पड़ने लगा है। राज्य के कई इलाकों में ठंडीली हवाएं चलने लगी। प्रदेश के पचमढ़ी का तापमान पांच दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। धीरेन्द्र शास्त्री की हिंदू पदयात्रा में पहुंचे श्याम रंगीला, बाबा बागेश्वर की मिमिक्री भी करके दिखाई। मध्य प्रदेश के छतरपुर स्थित बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री इन दिनों सनातन हिंदू एकता पदयात्रा पर निकले हुए हैं। इस यात्रा में राजनीति, फिल्म और कला समेत तमाम अन्य क्षेत्रों की हस्तियां आकर बाबा बागेश्वर का समर्थन कर रही हैं। इस कड़ी में प्रसिद्ध मिमिक्री आर्टिस्ट और कॉमेडियन श्याम रंगीला भी हाल ही में यात्रा में पहुंचे। श्याम रंगीला वही आर्टिस्ट हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मिमिक्री करने के लिए पहचाने जाते हैं। यात्रा में पहुंचने के बाद उन्होंने धीरेन्द्र शास्त्री की मिमिक्री भी करके दिखाई। साथ ही इसका वीडियो शेयर करते हुए उन लोगों पर भी निशाना साधा जो यात्रा में शामिल होने की वजह से उन्हें मोदी भक्त बता रहे हैं। Indore में उद्योगपति की बहू ठगी का शिकार, फर्जी ईडी ऑफिसर बनकर ऐंठे एक दशमलव छह शून्य करोड़। जेट एयरवेज के संस्थापक नरेश गोयल से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग के प्रकरण में शामिल बताकर Indore की महिला कारोबारी को साइबर ठगों ने तीन दिन डिजिटल अरेस्ट रखा। ठगों ने खुद को प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारी बताकर महिला को झांसे में लिया और जांच के नाम पर एक करोड़ साठ लाख रुपए अपने खाते में जमा करा लिए। महाराष्ट्र झारखंड को देखते हुए ladli behna योजना पर बड़ा फैसला लेगी एमपी सरकार। मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव गेम चेंजर साबित हुई महिला वोटर्स का असर महाराष्ट्र और झारखंड चुनाव में दिखा। महाराष्ट्र में शुरू की गई लाडकी बहिन योजना और झारखंड में चल रही मैया सम्मान योजना ने पूरा सियासी खेल ही बदल कर रख दिया। महिलाओं के लिए ladli behna जैसी योजना को शुरू करने का पूरा क्रेडिट एमपी को ही जाता है। शेख हसीना ने बांग्लादेश में हिंदू पुजारी की गिरफ्तारी का किया विरोध, तत्काल रिहाई की मांग। बांग्लादेश के अपदस्थ प्रधानमंत्री शेख हसीना ने हिंदू पुजारी चिन्मय दास की गिरफ्तारी की निंदा की और वहां की अंतरिम सरकार से उन्हें रिहा करने की मांग की। गौरतलब है कि हाल ही में बांग्लादेश में हिंदू समूह सम्मिलिता सनातनी जोत के नेता व इस्कॉन ट्रस्ट के सचिव रहे चिन्मय कृष्णदास ब्रह्मचारी को गिरफ्तार कर लिया था, जिसका बड़े पैमाने पर विरोध हो रहा है। ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री के भारतीय टीम से मिलने पर खुश हुए पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथनी अल्बानीज के कैनबरा में भारतीय टीम से मिलने पर खुशी जाहिर की। रोहित शर्मा की अगुवाई वाली टीम और ऑस्ट्रेलिया की पीएम इलेवन टीम ने संसद में ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री के साथ मुलाकात की। भारतीय टीम पांच मैचेस की टेस्ट सीरीज के लिए फिलहाल ऑस्ट्रेलिया दौरे पर है।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।